दोस्तों, आज इस वीडियो में आपको Apple Watch की कुछ tips and tricks बताऊंगा, जिसमें से आप कुछ जानते होंगे और कुछ आपके लिए बिल्कुल नई होने वाली है। तो चलिए दोस्तों, वीडियो शुरू करते हैं। वॉच OS 10 के बाद Apple Watch का यूज़र इंटरफेस थोड़ा सा चेंज हो गया था। जैसे अब आप साइड बटन को प्रेस करेंगे तो रिसेंट ऐप्स की जगह कंट्रोल सेंटर ओपन होगा। रिसेंट ऐप्स को ओपन करने के लिए अब आपको क्राउन को दो बार प्रेस करना पड़ता है और कुछ सेकंड्स तक रुकते ही लास्ट ऐप अपने आप ओपन हो जाती है। क्राउन को एक बार प्रेस करके आप वॉच की सभी ऐप्स को देख सकते हैं। आप अपनी Apple Watch को बिना टच करे सिर्फ अपनी उंगलियों के इशारे से भी चला सकते हैं। इसके लिए आपको वॉच की सेटिंग्स में एक्सेसिबिलिटी के अंदर असिस्टिव टच को ऑन कर देना है और फिर नीचे हैंड जेस्चर्स को भी ऑन कर देना है। इसके बाद आप अपने हाथ को दो बार बंद करके एक्शन मेन्यू को ओपन कर सकते हैं। फिर सिंगल टैप करके आप फॉरवर्ड जा सकते हैं और डबल टैप करके आप बैकवर्ड जा सकते हैं। किसी भी एक्शन पर टैप करने के लिए आपको एक बार हाथ को बंद करना है। तो इस तरीके से आप पूरी Apple Watch को बिना टच करे यूज कर सकते हैं। बाकी आप चाहें तो इसकी सेटिंग्स में इन जेस्चर्स को अपने हिसाब से भी चेंज कर सकते हैं। जब आप सिंगल टैप या डबल टैप करते हैं या फिर हाथ बंद करते हैं तो आपकी कलाई पर अलग अलग तरह का फीडबैक मिलता है, जिसे Apple Watch के सेंसर सेंस करके आपके कमांड्स को परफॉर्म करते हैं। हैंड जेस्चर्स तो कुछ भी नहीं है। नेक्स्ट है मोशन पॉइंटर। इसका यूज करके आप सिर्फ अपने हाथ के मूवमेंट से पूरी वॉच को यूज कर सकते हैं। एक्सेसिबिलिटी में हैंड जेस्चर के नीचे आपको मोशन पॉइंटर का ऑप्शन मिलेगा। इसमें सबसे नीचे आपको डुअल कंट्रोल को ऑन कर देना है। अब इसे एक्टिव करने के लिए आपको वॉच को शेक करना है और इसके बाद आपको डिस्प्ले पर एक पॉइंटर शो होगा, जिसे आप हाथ के मूवमेंट से स्क्रीन पर मूव कर पाएंगे। अब आपको जिस कंट्रोल पर टैप करना है वहां इस पॉइंटर को ले जाकर कुछ सेकंड्स के लिए होल्ड करना है। इसी तरीके से आप पूरी वॉच को इस पॉइंटर और हैंड मूवमेंट से यूज कर सकते हैं। अगर आप अपनी वॉच को देखे बिना सिर्फ टच करके टाइम का पता लगाना चाहते हैं तो आप सेटिंग्स में क्लॉक ऐप के अंदर टैप्टिक टाइम को ऑन कर सकते हैं। इसके बाद जब आप वॉच को कंट्रोल सेंटर में जाके साइलेंट कर देंगे और वॉच फेस पर दो उंगलियों से टैप करके दो सेकंड्स के लिए होल्ड करके रखेंगे तो आपको वाइब्रेशन के टैप फील होंगे, जिन्हें काउंट करके आप टाइम का पता लगा सकते हैं। इसके अलावा अगर आपने स्पीक टाइम भी ऑन कर रखा होगा और control with silent mode select कर रखा होगा तो जैसे आप वॉच का साइलेंट मोड हटाकर वॉच फेस पर दो उंगलियों से टैप करेंगे तो वॉच आपको स्पीकर के थ्रू करंट टाइम बता देगी।
5:48 p.m.
Watch में अगर कोई भी अलर्ट आता है तो आप वॉच को कवर करके उसे साइलेंट कर सकते हैं। इस फीचर को आप वॉच की सेटिंग्स में जेस्चर्स के अंदर कवर टू म्यूट से ऑन कर सकते हैं। Apple Watch में अगर आप वेबसाइट्स को ब्राउज करना चाहते हैं तो आप इसके ऐप स्टोर में जाकर पैरिटी ब्राउजर को डाउनलोड कर सकते हैं। इसके बाद सर्च आइकन पर टैप करके आप कुछ भी सर्च कर सकते हैं। फिर नीचे प्लस माइनस बटन पर टैप करके आप सर्च इंजन को चूज कर सकते हैं, जैसे मैंने गूगल सेलेक्ट किया है। बस इसके बाद पूरा वेब पेज आपको अपनी वॉच में देखने को मिल जाएगा। आप अपनी वॉच से आईफोन को कंट्रोल कर सकते हैं। इसके लिए आपको वॉच की सेटिंग्स में, एक्सेसिबिलिटी में नीचे कंट्रोल नियर बाई डिवाइसेस का ऑप्शन मिलेगा। इसके अंदर जाकर आप Apple Watch से कनेक्टेड सभी डिवाइसेस को देख सकते हैं। जैसे मेरा आईफोन 15 प्रो इसमें शो हो रहा है, तो जैसे मैं इस पर टैप करूंगा तो कुछ कंट्रोल शो होंगे जिनका यूज करके मैं Apple Watch से मेरे आईफोन को कंट्रोल कर सकता हूँ। वॉच ओएस 10 के बाद जब आप साइड क्राउन को प्रेस करके सभी ऐप्स को ओपन करते हैं तो ये हनीकॉम्ब स्टाइल में तो दिखती है, पर अब ये वर्टिकल अलाइनमेंट में आती है, जिन्हें आप साइड क्राउन को घुमाकर या स्क्रीन पर टच करके स्क्रॉल कर सकते हैं। ऐप व्यू में कुछ सेकंड्स तक होल्ड करके आप इन ऐप्स को रीअरेंज कर सकते हैं और जिस ऐप को आप ज्यादा यूज करते हैं उसे आप ऊपर रख सकते हैं। इसके अलावा सेटिंग्स में जाकर तो आप ऐप व्यू को चेंज कर ही सकते हैं, पर वॉच ओएस 10 के बाद आप डायरेक्ट ऐप पेज के सबसे नीचे जाकर डायरेक्ट लिस्ट या फिर ग्रिड व्यू को चेंज कर सकते हैं। जैसे पहले आप वॉच फेस पर क्राउन को रोटेट करते थे तो वॉच फेसेस में कुछ इस तरह की अलग अलग एनिमेशंस या इफेक्ट्स देखने को मिलते थे, पर वॉच ओएस 10 के अपडेट के बाद अब आप वॉच फेस पर क्राउन को रोटेट करते हैं तो कुछ इस तरह का विजिट सेक्शन आ जाता है। अगर आप पहले की तरह क्राउन को रोटेट करके वॉच फेसेस की एनिमेशन को देखना चाहते हैं तो आपको अब वॉच फेस पर एक बार टैप करके फिर क्राउन को रोटेट करना है, फिर आप पहले की तरह एनिमेशंस को देख पाएंगे। नए अपडेट के बाद आप वॉच फेस पर स्वाइप करके इन्हें चेंज नहीं कर सकते हैं, पर अगर आप पहले की तरह स्वाइप करके वॉच फेसेस को चेंज करना चाहते हैं तो आप सेटिंग्स में क्लॉक के अंदर swipe to switch watch face को ऑन कर सकते हैं। मिकी माउस वॉच फेस पर एक बार टैप करेंगे तो आपको एक करंट टाइम बता देगा।
It's 6:37. <laughs> Aw.
इसके अलावा इस स्नूपी का काफ़ी कूल वॉच फेस है, जिसमें आप जितनी बार अपनी वॉच की डिस्प्ले को ऑन करते हैं उतनी बार आपको वॉच फेस में ये अलग अलग चीज़ें करता हुआ दिखाई देता है। अगर आपने Apple Watch को पेन नहीं रखा है और आपको अचानक से कुछ याद आ जाता है जो आप Apple Watch में करना चाहते हैं, तो आप डायरेक्ट अपनी आईफोन की सेटिंग्स में एक्सेसिबिलिटी के अंदर नीचे Apple Watch मिररिंग को ऑन कर सकते हैं। इसके बाद आप डायरेक्ट अपने फोन में Apple Watch को यूज कर सकते हैं और इसमें जो ये साइड बटन्स है ये भी एक्चुअल में काम करते हैं। एक बार मैं रात को वॉच बंद करना भूल गया था तो मैंने डायरेक्ट इसी से वॉच की पावर को ऑफ किया था। तो ये भी काफी कूल फीचर है जो आपको Apple Watch में मिल जाता है। वॉच की कंपास ऐप में जाकर आप अपनी करंट लोकेशन का एलिवेशन भी चेक कर सकते हैं और पता लगा सकते हैं कि आप समुद्र तल से कितनी ऊंचाई पर है। तो जो हाइकिंग या ट्रैकिंग करते हैं उनके लिए काफी कूल फीचर है। ऊपर आई बटन पर टैप करके आप नीचे जाएंगे तो आपको एलिवेशन में सेट टारगेट अलर्ट का ऑप्शन मिलेगा। अब आप इसमें क्राउन को रोटेट करके एक स्पेसिफिक एलिवेशन सेट कर सकते हैं, जिस एलिवेशन पर पहुंचने के बाद आप अपनी Apple Watch से अलर्ट चाहते हैं। इंडिया में इतनी ज्यादा धूप होने के बावजूद भी मोस्टली लोगों को विटामिन डी की डेफिशिएंसी होती है, जिससे हड्डियां कमजोर हो जाती है। पर Apple Watch का यूज करके आप पता लगा सकते हैं कि आप पूरे दिन में कितनी देर धूप में रहे हैं। इसके लिए आपको वॉच की सेटिंग्स में प्राइवेसी एंड सिक्योरिटी में नीचे जाकर हेल्थ को ओपन करना है और इसमें आपको टाइम एंड डे लाइट को ऑन कर देना है। इसके बाद वॉच के सेंसर्स एक आइडिया लगा लेंगे कि आप पूरे दिन में कितनी देर धूप में रहते हैं। इस डाटा को आप आईफोन की हेल्थ ऐप में मेंटल वेलबींग में टाइम इन डेलाइट के अंदर जाकर देख सकते हैं। Apple Watch में टाइप करते वक्त अगर आपको इसकी डिस्प्ले छोटी लगती है तो जैसे ही आप Apple Watch में टेक्स्ट फील्ड पर टैप करते हैं तो आपको आईफोन में भी एक नोटिफिकेशन शो होती है जिस पर टैप करके आप अपने आईफोन के कीबोर्ड से वॉच में टाइप कर सकते हैं। ये फीचर मुझे बहुत ही ज़्यादा हैंडी लगता है। अगर आप Apple Watch को रात में पहनकर सोते हैं तो आप फ़ोन की जगह डायरेक्ट वॉच की अलार्म ऐप में जाकर भी अलार्म को सेट कर सकते हैं। इसके बाद जब अलार्म बजेगी तो आपको वॉच में अलार्म के साथ काफ़ी अच्छी वाइब्रेशन भी फील होगी, जिससे आप काफ़ी आराम से सुबह उठ पाएंगे। वॉच की सेटिंग्स में एक्सेसिबिलिटी में अगर आप क्विक एक्शन को ऑन कर दें तो आप कुछ एक्शंस को इंस्टेंट अपनी उंगलियों को पिंच करके कर सकते हैं। जैसे अगर कॉल आ रही है तो आप डबल पिंच करके कॉल को अटेंड कर सकते हैं या अलार्म को स्नूज भी कर सकते हैं। सबसे बेस्ट है कि अगर आपने वॉच में कैमरा ऐप को ओपन कर रखा है तो आप डायरेक्ट डबल पिंच करके फोटो क्लिक कर सकते हैं। अगर आप कोई मेडिकेशन या फिर सप्लीमेंट लेते हैं तो आप आईफोन की हेल्थ ऐप में मेडिकेशंस के अंदर जाकर अपनी मेडिसिन को ऐड कर सकते हैं। इसमें आप मेडिसिन का नाम, उसकी शेप, स्ट्रेंथ, फ्रीक्वेंसी और टाइम को सेट कर सकते हैं। इसके बाद जैसे ही आपकी मेडिकेशन का टाइम होगा तो आपको आईफोन में तो अलर्ट मिलेगा ही, साथ ही साथ आपको अपनी Apple Watch में भी अलर्ट मिल जाएगा, जिससे आप बिना भूले टाइम से मेडिकेशन ले पाएंगे। Apple Watch को बंद करने के बाद भी अगर आप साइड क्राउन को प्रेस करते हैं तो भी आप टाइम को देख सकते हैं। सेटिंग्स में सीरी के अंदर अगर आपने रेज टू स्पीक को ऑन कर रखा है तो आप डायरेक्ट अपनी वॉच को मुंह के पास ले जाकर बिना कोई बटन को दबाए सीरी को command दे सकते हैं।
The answer is 1,000 meters.
नॉर्मली अगर आप किसी ऐप में ऊपर से स्वाइप डाउन करते हैं तो आप नोटिफिकेशन सेंटर को एक्सेस नहीं कर सकते हैं, पर अगर आप ऊपर कुछ सेकंड्स तक होल्ड करके रखें और फिर स्वाइप डाउन करें तो आप किसी भी ऐप में नोटिफिकेशन सेंटर को एक्सेस कर सकते हैं। वैसे तो Apple Watch फुल चार्ज करने के बाद पूरा दिन निकाल देती है, पर अगर आप कुछ फीचर्स को कॉम्प्रोमाइज करके Apple Watch का बैटरी बैकअप इंक्रीज करना चाहते हैं तो आप सेटिंग्स में जनरल के अंदर Background ऐप रिफ्रेश को ऑफ कर सकते हैं। इसके बाद कोई भी ऐप Background में ऑन नहीं रहेगी, जिसके कारण आपको थोड़ा एक्स्ट्रा बैटरी बैकअप मिल सकता है। दूसरा तरीका है कि आप सेटिंग्स में साउंड एंड हैप्टिक्स के अंदर हैप्टिक अलर्ट, क्राउन हैप्टिक और सिस्टम हैप्टिक को बंद कर सकते हैं। इसके बाद पूरी वॉच में कोई भी वाइब्रेशन नहीं होगी, जिसके कारण आपको थोड़ा और बैटरी बैकअप मिल जाएगा। तीसरा तरीका है कि आप कंट्रोल सेंटर में बैटरी परसेंटेज आइकन पर टैप करके लो पावर मोड को ऑन कर सकते हैं। अगर आप वॉच की बैटरी लाइफ को इंक्रीज करना चाहते हैं तो आप बैटरी में बैटरी हेल्थ के अंदर ऑप्टिमाइज्ड बैटरी चार्जिंग को ऑन कर सकते हैं। इसके बाद Apple Watch आपकी यूजेस के हिसाब से इसकी बैटरी को चार्ज करेगी और जल्दी से इसकी बैटरी खराब नहीं होगी। कंट्रोल सेंटर में टॉर्च आइकन पर टैप करके आप अपनी Apple Watch की स्क्रीन को टॉर्च की तरह यूज कर सकते हैं और क्राउन को रोटेट करके आप इसकी ब्राइटनेस को भी एडजस्ट कर सकते हैं। अगर आपके आसपास कोई म्यूजिक चल रहा है और आप उसका नाम जानना चाहते हैं तो आप डायरेक्ट सीरी को बोल सकते हैं व्हाट इज प्लेइंग। इसके बाद वॉच के माइक से सीरी म्यूजिक को सुनकर आपको उसका नाम बता देगी।
This sounds like Hana Care.
Featuring Shivy Shank.
ये तो आपको पता ही होगा कि आप कंट्रोल सेंटर में जाकर इस फ़ोन आइकन पर टैप करके अपने आईफोन में साउंड प्ले कर सकते हैं और इसे ढूंढ सकते हैं। पर क्या आपको पता है आप इस कंट्रोल पर कुछ सेकंड्स तक होल्ड करके साउंड के साथ फ़ोन की फ्लैश लाइट को भी ऑन कर सकते हैं। तो दोस्तों इस वीडियो में बस इतना ही था। अगर आपको video अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा दीजिए, जिससे मैं जब भी ऐसे वीडियो अपलोड करूँ तो आपको पता लग जाए। फिर मिलूंगा आपसे अगले वीडियो में। इस वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद।